हेलो फ्रेंड्स, मैं Sapna Khandelwal गुरुग्राम से। फ्रेंड्स, हमारी पिछली वीडियो में हमसे एमराल्ड व एवलांची झीलें कुछ कह सी रही थी। वो हमसे क्या बोली यह तो आप भी सुनना चाहोगे ना? हाँ, तो वो हमसे मानो पूछने लगी थी, जरा देखो तो अपने चारों ओर, तुम्हारे सिवा कोई और भी है क्या यहाँ पर? एकदम शांत और नीरव प्रदेश है ना हमारा ये। हमने अपने चारों ओर नजरें घुमा घुमा कर देखा, अरे वास्तव में यहाँ पर तो कोई भी नहीं है, एकदम निर्जन, शांत और पवित्र स्थल है ये तो। यहाँ है तो केवल एवलांची, एमराल्ड अपने संपूर्ण सौंदर्य संग और केवल हम। फिर प्रदूषण का यहाँ दूर दूर तक क्या ही काम, क्योंकि लोगों की आवाजाही ही नहीं है यहाँ पर। सारा प्राकृतिक परिवेश जैसे सिमट कर समा गया है यहाँ की बहारों में। हमने स्वयं से कहा, बस फिर तो उत्तर मिल ही गया होगा ना तुम्हें अपने प्रश्नों का। झीलें मानो फिर से बोली, जब तुम जैसे मानव हमें अपना समझते ही नहीं, हमारे आसपास या हमारे जल में गंदगी फैलाने में कोई कसर नहीं छोड़ते, तभी तो हम स्वच्छ नजर नहीं आ पाती, नष्ट हो जाता है हमारा सारा सौंदर्य। सच ही तो कह रही थी ना ये मनोरम झीलें। हमारी प्रकृति माँ की ये अनमोल उपहार वाकई में इतने खूबसूरत और मूल्यवान हैं कि इन्हें हमें अपने प्यार से सहेज कर रखना चाहिए, अपनी आने वाली पीढ़ियों के लिए भी। फ्रेंड्स, जब हमने इन दोनों झीलों के बारे में यूट्यूब पर कुछ वीडियोस देखी थी देखी तो हमें केवल तमिल या इंग्लिश में ही मिली, हिंदी में भी होंगी शायद, पर हमें तो एक भी वीडियो नहीं मिली। कारण ऑफ बीट डेस्टिनेशन होने की वजह से ही यहाँ टूरिस्ट बहुत कम आता है और इसीलिए ये जीवंत हैं ये झीलें अपने संपूर्ण रूप में सौंदर्य स्वामिनी बनकर। फ्रेंड्स, तभी हमने निश्चय किया कि चलो पहले एवलांची लेक के तट पर पहुंचते हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी चलिए हमारे साथ एवलांची लेक के तट पर। Okay friends, thank you.